सवे भवन्तु सुखिनः। भाग माइनस ग्यारह। ना लाया साथ कुछ बंदे, ना तेरे साथ जाएगा। जो गुरु उपदेश के अनुरूप हो ग्रहण करें। महान आत्माओं ने बार बार समझाया कि हम जैसे कर्म करेंगे, वैसा ही हमें परिणाम भी प्राप्त होगा। यदि कांटे बोए हैं तो कांटे और फूल बोए हैं तो फूल प्राप्त होंगे। यानी कि सत्कर्म करने से सुख की प्राप्ति होती है और दुष्कर्म दुराचार करने से दुख की प्राप्ति होती है। इस संसार के आकर्षण के कारण हम सत्य पथ पर चलने का वादा भी भूल जाते हैं, जो हम हमारे आदर्श पुरुष गुरु से दीक्षा लेते समय करते हैं और उनके ज्ञान के विपरीत कर्म करते रहते हैं। हम हमारे आराध्य आदर्श पुरुष की वाणी उपदेश ग्रंथ को याद नहीं रखने के कारण गलत पथ का अनुसरण करते रहते हैं और गलत पथ पर चलने का सबसे बड़ा कारण तो इस दृश्यमान जगत के परम सत्य मृत्यु को याद नहीं रखना ही है कि ना जाने कब, कहाँ, किस घड़ी बुलावा आ जाए, मन की इच्छा मन ही मन में रह जाए और अंततः अंत में जब मृत्यु आती है तब छटपटाहट का सामना करना पड़ता है। जैसे कि वीडियो वायरल होते हैं, उनमें दिखाया जाता है कि सर धड़ से अलग होने पर भी धड़ में कुछ समय तक छटपटाहट शेष रहती है, तो उसी तरह की बेचैनी का अनुभव मृत्यु के दौरान होता है। जो धर्मपथ के पथिक हैं वे तो मृत्यु की परवाह ही नहीं करते हैं और शांतिपूर्वक हंसते मुस्कुराते हुए अपनी नश्वर देह का त्याग करते हैं। हमारे कर्मों के अनुरूप ही हमें स्वर्ग नरक मुक्ति की प्राप्ति होती है। हमें मुक्ति चाहिए अथवा नहीं, हमें मुक्ति मिलेगी या नहीं, इस उलझन में नहीं रहते हुए हमें अनवरत बिना रुके हुए सही दिशा में निष्काम भाव से सत्कर्म करते रहना चाहिए। यदि हम में कुछ न्यूनता रही तो भी सत्कर्मों की अधिकता होने पर अगला जन्म ऐश्वर्यपूर्ण होना सुनिश्चित है। भाग्य और कुछ नहीं, हमारे पूर्व जन्मों में किए गए कर्मों का ही प्रतिफल है। जैसा कि कहते हैं कि हम हमारे भाग्य विधाता स्वयं है, यानी कि एक भाग्य तो वह है जो हमारे पूर्व जन्मों का परिणाम है, दूसरा भाग्य जो हम स्वयं निर्मित करते हैं, उसका आधार और कुछ नहीं केवल और केवल हमारे कर्म होते हैं। हमारे पुरुषार्थमय कर्म ही हमारे इस जन्म के भाग्य का निर्माण करते हैं। यदि हमें मुक्ति नहीं चाहिए तो हमें तटस्थ तो रहना ही चाहिए। सत्कर्म नहीं कर सकते हैं तो दुष्कर्म से तो दूर रहना ही चाहिए, क्योंकि दुष्कर्म से दूर रहना भी कुछ अंशों में सत्कर्म ही होता है। तो हमें इतना तो करना ही चाहिए कि यदि किसी का भला नहीं कर सकें तो किसी का बुरा तो बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। फूल की तरह किसी को सुगंध प्रदान नहीं कर सकते हैं तो कांटे बनकर किसी को दुख तो बिल्कुल भी नहीं पहुंचाना चाहिए।
जीवन मुक्त आत्माओं की तरह नहीं बन सके तो कम से कम इंसानियत को धारण कर इंसान तो बने, पशुवत व्यवहार नहीं करें, शैतान हैवान तो नहीं बने। इतना भी यदि कोई करेगा तो उसके जीवन में सुख की अधिकता होगी और दुख की न्यूनता रहेगी। सबका भला हो।